तो आज की हमारी इस क्लास में हम बात करने जा रहे हैं VBA macro power programming पे। लास्ट क्लास में हमने थ्योरेटिकल पार्ट बताई थी VBA macro programming के, कि क्यों, कैसे, कब और कहाँ यूज होता है। साथ में हमने आपको बताया था कि किस तरीके से आप आर्टिकल दिया था ताकि आप कुछ बेसिक नॉलेज आपके पास हो जाए VBA का। अब चलिए हम आगे बात करते हैं VBA micro programming पे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर VBA programming आप सीखना चाहते हैं तो आपके लिए क्या क्या प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, समझ गए? तो सबसे पहले जो एप्लीकेशन आप इस्तेमाल कर रहे हो, बहुत से बच्चे पूछते हैं क्या अलग से VBA programming का software आता है? जी नहीं, Excel के अंदर ही VBA programming का software इंक्लूड होता है, जो उसका प्लेटफॉर्म होता है। तो आपके पास VBA programming करने के लिए दो तीन चीजों की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहला है कि आपके पास डेवलपर टैब होना चाहिए, क्योंकि ये इंटरफेस है, यहीं से आप Visual Basic पे या माइक्रो के इंटरफेस पे जाएंगे, राइट सर? आप बोलेंगे सर विजुअल इसके अलावा नहीं जा सकते अगर डेवलपर टैब नहीं है तो। देखिए डेवलपर टैब बेसिकली कहीं से इंस्टॉल नहीं करना पड़ता है, बाय डिफॉल्ट एक हिडन होता है, उसको शो करना पड़ता है, जो कि आपके फाइल मेनू बार के ऑप्शन में जाना होता है। और आपके पास विंडो office 2007 है तो आपको जनरल में ही दिख जाएगा। अगर office 2007 से अपर वर्जन है तो आपको यहाँ कस्टमाइज रिबन में आप जाएंगे तो कस्टमाइज रिबन में यहाँ डेवलपर का दिखेगा, तो अनचेक होगा, इस पर क्लिक कीजिए, आपके सामने आ जाएगा। या आप Visual Basic खोलना चाहते हो तो Alt F11 कर दोगे फिर भी खुल जाएगा। माइक्रो रिकॉर्ड रिकॉर्ड करना चाहते हो तो व्यू मेनू बार में होता है माइक्रो का ऑप्शन, उससे भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो पहली चीज आपके पास माइक्रो डेवलपर टैब होना चाहिए VBA micro programming को इस्तेमाल करने के लिए, राइट सर? अब दूसरा बात आता है इसमें कि सिक्योरिटी का जो है, सिक्योरिटी जो है आपका, वो आपका अनेबल होना चाहिए। बाय डिफॉल्ट आपका सिक्योरिटी डिसेबल होता है, समझ गए? या डिसेबल विद नोटिफिकेशन। तो डिसेबल होने के से प्रॉब्लम क्या होती है? डिसेबल होने से प्रॉब्लम ये होती है कि जब भी कोई माइक्रो वाली फाइल आप ओपन करेंगे तो आपको अनेबल माइक्रो करने का सिक्योरिटी अलर्ट देगा, वो हर बार देगा, जिसके कारण से आपके इवेंट माइक्रो वगैरह नहीं चलेगा। सर ज्वाइन कर रहे हैं, वेट कर रहा था आपका? ठीक है सर, काफी टाइम लग गया सर।
तो यहाँ पे अनेबल आप कर दें, लेकिन माइक्रो अनेबल करने से पहले मेरी एक हिदायत भी सुन लें, क्योंकि अगर आप माइक्रो अनेबल कर रहे हैं तो माइक्रो अगर आप बाहर की कोई फाइल ओपन करते हैं तो हो सकता है कि माइक्रो के रूप में कोई वायरस भी आ जाए। क्योंकि मुझे एक बार वायरस आया था ऐसा जो कि मेरे आउटलुक से मेरे कॉन्टैक्ट, जितने भी कॉन्टैक्ट थे उस कॉन्टैक्ट पे एक प्रमोशनल मेल भेजता था, तो मुझे आउटलुक अनइंस्टॉल करना पड़ा, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब ये हो गई। उसके बाद जब भी कोई नई फाइल आप लेते हैं माइक्रो करने के लिए तो उस फाइल को जो आप सेव करेंगे, जब आप सेव एज करते हैं, सेव करते हैं, तो उसमें आपको एक खासा ध्यान रखना है। यहाँ पे माइक्रो अनेबल वर्कबुक होना चाहिए। अगर माइक्रो अनेबल वर्कबुक नहीं है तो ये आपका Excel वर्कबुक है आपके पास, तो आपका माइक्रो फाइल सेव होगा लेकिन माइक्रो सेव नहीं होगा, क्योंकि Excel वर्कबुक जो उसकी डिफॉल्ट सेटिंग होती है वो आपका माइक्रो डिसेबल होता है। मतलब कि उस पर सेव करने के बाद माइक्रो आपका सेव नहीं होगा, मतलब माइक्रो को कैरी नहीं करता है। माइक्रो कैरी कौन करता है? तो माइक्रो अनेबल वर्कबुक। जब भी माइक्रो डिसाइड माइक्रो को कोड करे तो पहले इस फाइल को आप इस तरह से सेव कर लें। लेकिन कभी कभी क्या होता है सर कि गलती से आपका माइक्रो डिसेबल हो जाता है, डिसेबल रूप में ही सेव हो जाता है। मतलब कि आपका माइक्रो जो है यहाँ पे Excel वर्कबुक जो है Excel वर्कबुक पे ही सेव हो जाता है। आप ध्यान नहीं रखते हैं चेंज करने का, चेंज करने का ध्यान नहीं रखते हैं, तो इसलिए आप इसका ध्यान रखिएगा। लेकिन क्या होता है कि आप अगर चाहो तो इसको डिफॉल्ट कर सकते हो। Excel ऑप्शन में सेव के अंदर ये आपका होता है, आप यहाँ से माइक्रो एनेबल वर्कबुक करो तो डिफॉल्ट हो जाएगा, फिर आपको चेंज करने की जरूरत नहीं होगा, बाय डिफॉल्ट तो सिलेक्ट ही रहेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा किसी भी कंडीशन में आपका फाइल Excel वर्कबुक में माइक्रो अनेबल डॉक्यूमेंट के अलावा कहीं और सेव नहीं होना चाहिए। और कहीं और सेव करते हो, किसी और फॉर्मेट में सेव करते हो तो आपकी फाइल माइक्रो कैरी नहीं करेगा। सिंपल सी बात है, समझ जाइए। तो जब तक फाइल ओपन है तब तक चलेगा, जैसे ही फाइल को सेव या क्लोज करोगे और दोबारा ओपन करोगे माइक्रो लॉस्ट हो जाएगा। उसके बाद आप एक नोटपैड रखें, एक बड़ी सी रजिस्टर लिखें और जो भी प्रोग्राम आपके दिमाग में आता है, जो मैं बताऊं या आप करें, उस प्रोग्राम को प्लीज आप सेव कर लें, ठीक है। मतलब कि उसको लिख लें।
हम्म।
कौन बंद करोगे?
हैं? ये वाला करते हैं, यही कर देते हैं।
ये जरूरी
हाँ।
रजिस्टर का मेंटेन करें। अब चलिए अब बात करते हैं अपने माइक्रो पे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि माइक्रो लिखेंगे कहाँ। तो माइक्रो लिखते हैं Visual Basic पे, जिसका शॉर्टकट होता है Alt F11। मतलब कभी आपको डेवलपर टाइम नहीं है और डेवलपर पर लाने का टाइम नहीं है तो वही होगा सर। ठीक है सर, एक सेकंड कीजिए। हेलो, तो मतलब कि आपको अगर डेवलपर टैब नहीं मिल रहा है तो आप इस पे Alt F11 करेंगे तो आपका Visual Basic का प्लेटफॉर्म खुल जाएगा। इस तरह का प्लेटफॉर्म आपको दिखेगा। ठीक है, इस तरह का प्लेटफॉर्म आपका खुल जाएगा। आप जितने भी फाइल ओपन करेंगे यहाँ पे आपको दिखेगा। तो ये Visual Basic जो है, ये जो आपका दिख रहा है विजुअल एडिटर, ये आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, ये प्री इंस्टॉल होता है आपके system में। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा कि आप अगर वेब वर्जन पे इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको माइक्रो Programming नहीं मिलेगी। मतलब कि अगर मान लीजिए किसी ने आपको फाइल मेल किया या आपने किसी को फाइल मेल किया, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, हम लोग फाइल को डाउनलोड करते हैं ना, फाइल डाउनलोड नहीं करते, इसलिए क्लिक करके उस फाइल को यहाँ पे देख लेते हैं।
आप जब इस तरह के वर्जन को यूज करते हो जिसको हम वेब स्प्रेडशीट कहते हैं, तो यहाँ पे आपको excel का कोई फीचर नहीं मिलेगा, वीबीए का फीचर नहीं मिलेगा। हाँ, इसमें आप excel के फॉर्मूले वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं, excel के सारे कैलकुलेशन फीचर्स, फॉर्मेटिंग वगैरह इस्तेमाल होता है, बट आप इसमें जो है इसमें बहुत सारी चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसमें आप जो है वीबीए Programming इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, अब जो नया गूगल स्प्रेडशीट आ गया है ना सर, उस गूगल नई स्प्रेडशीट जो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं बता देता हूँ, हालांकि टॉपिक से बाहर की चीजें है, फिर भी मैं एक्स्ट्रा नॉलेज के तौर पे दे देता हूँ। ये स्प्रेडशीट है, गूगल स्प्रेडशीट। तो इसमें आप देखिए, आपको फाइल एडिट व्यू, जो 2003 में जो excel था वही excel का पूरा यहाँ पे आपको सेटअप दिखेगा। इसमें भी चार्ट वार्ट सब कर सकते हैं, इसमें सब कुछ कर सकते हैं, और इसमें भी Programming होती है, लेकिन किसकी Programming होती है? यहाँ पे Programming होती है एक्सएमएल की, जावा की। इसमें भी माइक्रो है, टूल्स में आपका माइक्रो है, स्क्रिप्ट एडिटर बोलते हैं इसको, अगर क्लिक करेंगे तो खुल के आ जाता है, समझे। इसमें भी हम अपने स्क्रिप्ट को लिखते हैं जो जावा स्क्रिप्ट होती है सर। क्लियर है सर? लेकिन ये आगे की चीजें हैं, लेकिन स्प्रेडशीट पे फिर प्रॉब्लम वही होगा कि ये चीजें आप excel पे चलेगा, जब इसको डाउनलोड इस पे गूगल शीट पे चलेगा, डाउनलोड कर लेंगे तो आपके excel फाइल पे नहीं चलेगा, और excel फाइल पे जो करोगे वो आपको इस पे वेबसाइट पे नहीं चलेगा। तो आप जब Programming कर रहे हो, आप इस चीज का ध्यान रखो कि आप Programming किस फाइल में कर रहे हो, और ऐसी फाइल में तो नहीं कर रहे हो जो कई जगहों पे मूव होती है। ठीक है, समझ में आ रहा है सर आपको? सर राजेंद्र जी
ठीक है सर, सुन रहे हैं हम, बुझ रहे हैं,
सुन रहा है तो ठीक है, समझ में आ रहा है ना आपको सर?
आ रहा है सर। जब सर ये हमने वो करता है ना, उसको सेव करने में वो डिस्टर्ब तो नहीं होता ना? हेलो।
हाँ, मैं बोल रहा था आपको कि जब आप इसका क्या बोलते हैं माइक्रो को सेव करेंगे Excel वर्कबुक पे ना सर, तो Excel वर्कबुक का फॉर्मेट होता है कि किसी भी माइक्रो को डिसेबल करना, माइक्रो कैरी नहीं करता है, समझे? तो उस केस में आपका माइक्रो का कोई प्रोग्राम कोड कियो चाहे रिकॉर्ड कियो, आपका माइक्रो लॉस्ट हो जाएगा, इसलिए आप इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है?
ठीक है सर, ठीक है।
और पूछना है आपको? तो प्रिपरेशन आगे समझ में कि माइक्रो लगाने से पहले किस किस चीजों पे ध्यान रखोगे आप?
माइक्रो अनेबल होना पड़ेगा,
हाँ, तो आपको डेवलपर टैब होना चाहिए, माइक्रो सिक्योरिटी एनेबल होना चाहिए, फाइल का डिफॉल्ट सेव होना चाहिए, Excel enable, macro enable workbook होना चाहिए।
डेवलपर टैब होना पड़ेगा।
और आप ऐसे फाइलों पे माइक्रो लगाने से बचेंगे जो फाइल कई सारे लोगों को मेल होता है, अननोन पर्सन को, राइट सर? अब बात करते हैं यहाँ पे, जब हम Visual Basic पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरह का स्क्रीन आएगा। आपको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो इस तरह का स्क्रीन आएगा। तो आपको क्या क्या चाहिए, या हो सकता है कि इस तरह का आपको चाहिए प्रोजेक्ट प्रॉपर्टी ए चाहिए, प्रोजेक्ट प्रॉपर्टी चाहिए आपको, दूसरा आपको प्रॉपर्टी चाहिए, प्रॉपर्टी बाय डिफॉल्ट नहीं होता है, क्लिक करके आता है आपको। तो प्रोजेक्ट और प्रॉपर्टीज दो चीज चाहिए, दोनों चीज अगर नहीं है तो आप प्रोजेक्ट के लिए इस पे क्लिक कर, सॉरी प्रोजेक्ट के लिए इस पे क्लिक करें, जिसका शॉर्टकट होता है Ctrl R, और F4 property के लिए आप यहाँ क्लिक कीजिए। प्रॉपर्टी इसलिए कि जो आप सिलेक्ट करेंगे उसकी प्रॉपर्टी आप यहाँ दिखेगा, राइट सर। अब जो आप जब आप उसको खोलेंगे यहाँ से फाइल को, तो आपके यहाँ दिखेगा वर्कशीट ऑब्जेक्ट। अगर आपने मॉड्यूल इंसर्ट कर रखा है तो मॉड्यूल होगा। मैं एक बार नया फाइल खोलता हूँ, उसको बताता हूँ। नया फाइल हमने खोला और इसकी जब हमने Visual Basic जब खोली तो Visual Basic में आपको इस तरह से दिखेगा, इस तरह से। ये ऊपर की जो चीजें हैं नीचे की चीजें भूल जाइए, सिर्फ इसको ध्यान रखिए। VBA project book 2, book 2 मतलब कि जिस फाइल में आप सेव कर रहे हैं वो फाइल आपका बुक 2 है, राइट सर। और यहाँ पे आपके सीट 1, सीट 2, सीट 3 जितने भी सीट्स होंगे उस सीट्स का लिस्ट आएगा। अगर सीट ऐड करते हो, जैसे मैंने मान लीजिए कि बुक 1 में कोई सीट ऐड कर दिया, तो वो सीट आपको यहाँ पे दिख जाएगा।
तो मैं इसको बंद करता हूँ, इसमें बहुत सारे माइक्रो पहले से लगे हैं तो डिस्टर्ब हो रही है सर। तो कोई सीट ऐड करते हैं, जब आप Visual Basic पे जाएंगे तो यहाँ पे सीट ऐड हो जाएगा। और सीट के नाम अगर चेंज करते हो, जैसे मैंने सीट का नाम, पहले वाले सीट का नाम मैंने data कर दिया, तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ भी आपका सीट का नाम data हो जाएगा, लेकिन ब्रैकेट में, क्योंकि सीट वीबीए सीट को दो तरह से रीड करता है, पहला प्रॉपर्टी नेम, दूसरा कैप्शन नेम। तो जो बाहर आप नाम चेंज करते हो उसको कैप्शन नेम कहा जाता है, और जो यहाँ चेंज होता है उसको हम सीट के नेम्स कहते हैं, ठीक है। और यहाँ हमारे सीट्स हो गए कि यहाँ पे सीट्स की प्रॉपर्टी हो गई, जैसे आप देख सकते हैं। अब यहाँ से प्रॉपर्टी जरूरी नहीं कि आप Visual Basic पे जाके देखें, प्रॉपर्टी के लिए आप यहाँ डेवलपर टैब पे भी यहाँ प्रॉपर्टी देखेंगे तो सीट की, एक्टिव सीट की प्रॉपर्टीज आपको दिख जाएगी, जिसमें यहाँ पे जैसे सीट का नेम सीट 1, ये सीट 1 नेम क्या है, प्रॉपर्टी नेम है, याद रखिएगा, इससे कोई मतलब इसको नहीं है। यहाँ देखिए डिस्प्ले पेज ब्रेक फॉल्स है, अगर मैं ट्रू कर दूं तो यहाँ पे दिख रहा है ब्रेक्स दिख गया आपको। यहाँ देखिए डिस्प्ले लेफ्ट टू राइट, अगर मैंने ट्रू कर दिया तो अब देखिए यहाँ इधर सब लिखना शुरू हो गया। ट्रू कीजिए, फॉल्स कीजिए तो जैसा है वैसा हो जाएगा। अनेबल ऑटो फिल्टर, यहाँ आपका एनेबल कैलकुलेशंस, ये सब चीज वही है आपका विजुअल, और यहाँ नेम data. तो नाम आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे data पिवट कर देता हूँ, तो अब देखिए यहाँ पे data पिवट हो गया। तो हर जरूरी नहीं सीट की नहीं, आप हर एक चीज की प्रॉपर्टीज के लिए आप यहाँ से देख सकते हैं या आप यहाँ से देख सकते हैं। अब प्रॉपर्टी बार नहीं है तो क्लिक करके प्रॉपर्टी बार को लाया जा सकता है, जिसका शॉर्टकट F4 है, इसे क्लिक कर सकते हैं। अब बात होती है कि हम कोड कहाँ करेंगे, ठीक है सर।
एक बात पूछूं सर?
हाँ,
मेरा ये प्रॉपर्टी है ना आपका, ये नीचे आ रहा है, मेरे ये इधर यो ब्लैंक है ना, उधर आता है क्या, कैसे आया
उठा कर रख दीजिए ना, यहाँ ये जो इस कॉर्नर से पकड़ के रख दीजिए।
सर? अच्छा ठीक है ठीक है, ओके सर।
अब बात करते हैं कि हम कोडिंग कहाँ करेंगे। ये आपको दिख रहा है, इसको कोड एरिया कहा जाता है। आप यहाँ पे भी कोड कर सकते हो या किसी सीट पे डबल क्लिक करके कोड कर सकते हो, इस पे भी क्लिक कर सकते हो, लेकिन जनरली कोड हम इस पे नहीं करते हैं। कोड कहाँ करते हैं, हम इंसर्ट करते हैं और इंसर्ट में मॉड्यूल्स को इंसर्ट करते हैं। और अब हम जो कोड करेंगे इस मॉड्यूल्स के ऊपर डबल क्लिक करके कोड करेंगे। ऐसा क्यों? इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा टाइप ऑफ माइक्रो।
ठीक है, मतलब कि VBA micro Programming के जरिए आप क्या क्या करेंगे, इससे पहले इसके बारे में बता देता हूँ। VBA अगर एक फैक्ट्री है जिसके तीन प्रोडक्ट बनेंगे, पहला माइक्रोज, दूसरा बनेगा आपका फंक्शन और तीसरा बनेगा आपका यूजर फॉर्म। तो माइक्रोज आपका, इस माइक्रोज जो है, इस माइक्रोज के दो पार्ट है। एक है हमारा माइक्रोज के दो पार्ट है, फंक्शन नॉर्मल है, यूजर फॉर्म तो इंटरफेस ही है, लेकिन मेन आपका माइक्रोज है। तो माइक्रोज के टाइप के बारे में मैं बात कर रहा था कि माइक्रो का टाइप क्या है, इसको जानना जरूरी है। बेसिकली माइक्रो दो टाइप के होते हैं। पहला होता है पब्लिक माइक्रो, पब्लिक माइक्रो तो, और दूसरा होता है हमारा personal micro, private micro, sorry private micro. तो ये माइक्रो का टाइप डिपेंड करता है उसके सीड से, मतलब सेविंग लोकेशन से। जैसे कि आप कोई माइक्रो रिकॉर्ड ही करते हो तो यहाँ पे देखते हो ना स्टोर इन माइक्रो, यहाँ पे लिखा हुआ this workbook, मतलब कि ये पब्लिक माइक्रो हुआ। मतलब कि हम अभी मान लीजिए कि हमने इसको क्लिक किया और हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया और यहाँ पे नेम लिख दिया, तो रिकॉर्ड हो गया नेम लिखने के माइक्रो। ये आपका माइक्रो वन हुआ। ये जो माइक्रो वन हुआ, अगर इसको एडिट इसमें जाएंगे तो देखिए यहाँ पे सब माइक्रो लिखा हुआ है, मतलब कि पब्लिक माइक्रो, और ये कहाँ गया है, मॉड्यूल्स में गया हुआ है। तो मॉड्यूल्स में क्यों गया इसके बारे में आप जान लीजिए। पब्लिक माइक्रो वो होता है जो जिसकी कोडिंग माइक्रो के साथ सेव होती है, समझ गए? मतलब उसका कोड उसी की फाइल की प्रॉपर्टी में सेव होती है, और जहां जहां फाइल सेव होता है, जब से ट्रेवल होता है, वहां वहां आपका फाइल भी ट्रेवल करेगा। मतलब कि आपको फाइल भेजूं तो आप भी हमारे इस फाइल माइक्रो वन को यूज कर सकते हो, समझ गए सर?
जी सर।
और अगर वो फाइल ओपन है तो आप किसी और फाइल पे भी उस माइक्रो को रन करवा सकते हो। तो जो फाइल, जो माइक्रो पब्लिक माइक्रो क्या होता है, फाइल की प्रॉपर्टी में सेव होता है, जहां जहां फाइल ट्रेवल करती है, जो जिस फाइल को एक्सेस करता है वो माइक्रो को भी यूज कर सकता है, that is public macro. और दूसरा बेनिफिट क्या है कि आपकी अगर एक फाइल ओपन है तो दूसरे, माने एक फाइल में आपने माइक्रो बना रखा है, अगर वो फाइल ओपन है तो आप उस माइक्रो को दूसरे फाइल में भी रन कर सकते हो। लेकिन कंडीशन क्या है, जैसे मान लीजिए ना कि मैंने बुक वन पे एक माइक्रो रिकॉर्ड ही कर देता हूँ, फिलहाल रिकॉर्ड किया और हमने इसको सिलेक्ट किया और सिलेक्ट करके हमने मान लीजिए कलर अप्लाई किया, तो ई को सिलेक्ट करके कलर अप्लाई करने का कोड जनरेट हो गया।
अब मैं बुक 2 ओपन करता हूँ, कंट्रोल N, और इसमें अगर मैं जाता हूँ माइक्रो में, तो देखिए मैं इस माइक्रो को रन कर सकता हूँ और माइक्रो मेरा परफॉर्म करेगा। लेकिन कब तक? जब तक आपका फाइल ओपन है।
ओरिजिनल फाइल ओपन है तो सेकंड में भी काम करेगा।
सॉरी भूपेश तोमर जी, मैं रिकॉर्डिंग की परमिशन तो दे दिया आपको, रिकॉर्ड तो कर रहा हूँ। तो जैसे ही हमारा बुक 1 क्लोज होगा, मैंने क्लोज कर दिया, अब देखिए इसमें कोई मैक्रो नहीं है। तो ये यही प्रॉब्लम है पब्लिक मैक्रो में। हालांकि हम बहुत सबसे ज्यादा पब्लिक मैक्रो ही यूज करते हैं, लेकिन फिर भी ये पब्लिक मैक्रो में प्रॉब्लम होती है कि आप Excel ऑप्शन नहीं बना सकते। जैसे Excel ऑप्शन होता है ना यहाँ पे कि आपने यहाँ फॉर्मूला है या बहुत सारी चीजें हैं, तो ऐसी चीजें आप खुद ब खुद बना सकते हो सर। ठीक है सर।
तो सर ये जो फॉर्मूलेज वगैरह जो क्रिएट करने होते हैं ये हमें पब्लिक पे ज़्यादा सेफ रहेंगे या प्राइवेट में आप जो बता रहे हो?
सर यहाँ पे सिक्योरिटी की बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रहा है यूज की, समझ गए?
हाँ जी। ओके।
कि अगर आपके फाइल पे आपकी जो फाइल है वो फाइल कई सारे जगहों पे ट्रेवल हो रही है
हम्म।
और आप सबको माइक्रो यूज करवाना चाहते हो आप, तो आप पब्लिक माइक्रो इस्तेमाल करोगे।
हम्म।
लेकिन आपके पास ऐसे फाइल हैं जो कि आपके फर्स्ट टाइम, मतलब कि आपने अपने लिए बनाया।
ओके।
जैसे मान लीजिए आपने कोई ऐसी कैलकुलेशन है जो कि आपने अपने लिए बनाया हुआ, जैसे मान लीजिए मेल सेंड करने वाली आपने एक माइक्रो बनाई है, तो वो माइक्रो का आप किसी और को नहीं देना चाहोगे क्योंकि उस माइक्रो में आपके ईमेल आईडी की पासवर्ड वगैरह की पूरी इनक्रिप्टिंग है।
तो वो ऐसे फाइल को आप जो है पर्सनल, और चीज है कि मेल सेंड करने वाली जो प्रॉब्लम है, जो प्रोग्राम है, वो आपको हर फाइल पे चाहिए।
हम्म।
आप मान लीजिए आपको मेल करना है तो आप एक पर्टिकुलर फाइल ओपन करके मेल ना करेंगे। जैसे कि मेरे पास देख लीजिए, बता देता हूँ आपको कि मेरे पास एक मैं क्लासेस की जो मेल करता हूँ, मैं वो फाइल में खोल के बताता हूँ। हाँ, ये क्लासेस को जो हम मेल करते हैं उसकी ये फाइल है। तो हम क्या करते हैं कि ये देखिए मेल, हमने यहाँ पे बैच की टाइमिंग डाली, सिलेक्ट किया और हमने जस्ट Ctrl M दबा दिया शॉर्टकट, क्या कि इसमें माइक्रोज है, हमने रन कर दी तो ऑटोमेटिक क्या करता है, गूगल को खोलता है, गूगल में सारे मेल आईडी को डालता है, मेल कंपोज करता है और क्या बोलते हैं, पहले जीमेल को खोलेगा, उसको लॉगिन करेगा, फिर मेल को कंपोज करेगा, फिर आपको सब्जेक्ट डालेगा, फिर मेल बॉडी पे लिंक डालेगा और फिर सेंड कर देगा, और सारा काम विद इन सेकेंड में हो जाता है। Right sir?
Yes.
तो विद इन सेकेंड में सारा काम हो जाता है। लेकिन मैं फाइल किसी को देना नहीं चाहूंगा क्योंकि इसका माइक्रो किसी ने एक्सेस कर लिया, कोडिंग इसकी एक्सेस कर ली, तो मेरे पूरी एनक्रिप्टिंग को देख सकता है, ठीक है। और मुझे ये मेल वाली जो माइक्रो है मुझे हर फाइल पे चाहिए, हर फाइल पे चाहिए। मुझे बार बार इस माइक्रो को एक्सेस करने के लिए मुझे इस आईपीटी Excel स्कूल वाली फाइल को ओपन ना करना पड़े। तो उस केस में हम बनाएंगे पर्सनल माइक्रो। तो पर्सनल माइक्रो आप रिकॉर्ड करके बना सकते हैं, यहाँ डेवलपर में जाए, रिकॉर्ड माइक्रो, और यहाँ this workbook के जगह पे आप पर्सनल माइक्रो का इस्तेमाल करें तो आपका पर्सनल माइक्रो हो जाएगा। अब प्राइवेट माइक्रो का दो पार्ट होता है, एक होता है पर्सनल माइक्रो, मतलब कि पर्सनल माइक्रो का यूज कब करते हैं, जब आपने एक ही ऑप्शन को हर फाइल, हर अपने एप्लीकेशन का पार्ट बनाना है। तो अगर आपने ये कर दिया तो इस कोडिंग को किसी पर्टिकुलर फाइल में सेव नहीं करेगा, वो Excel की office लाइब्रेरी में सेव करेगा, जो कि पार्ट ऑफ Excel हो जाएगी, हर जगह पे दिखेगा। लेकिन फिर भी हम पर्सनल माइक्रो को यूज ना के बराबर करते हैं, इसके जगह पे हम इस्तेमाल करते हैं add ins, right sir?
Ji sir.
Add ins को इस्तेमाल करते हैं। तो पर्सनल माइक्रो के अब बात आती है event macro programming. Event macro programming मतलब कि मैं चाहता हूं कि मतलब ऐसी Programming होता है जैसे अभी तक आपने पर्सनल माइक्रो के बारे में जाना या पब्लिक माइक्रो के बारे में जाना, तो उसके लिए आपको माइक्रोज पे जाके आपको रन करना होता है।
ठीक है, माइक्रो पे जाके रन करना पड़ता है। लेकिन मैं इवेंट माइक्रो में चाहता हूं कि मेरे हिसाब से, जैसे मैं कहीं पे डबल क्लिक करूं तो मेरा माइक्रो रन हो जाना चाहिए, मैं किसी पे राइट क्लिक करूं तो माइक्रो रन हो जाना चाहिए। तो मैं जहां क्लिक करूं मेरा माइक्रो वहीं पे रन होना चाहिए। ऐसी चीज बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इवेंट माइक्रो Programming का इस्तेमाल करेंगे। कैसे? राइट क्लिक, जैसे मैं चाहता हूं कि मैं जहां भी क्लिक करूं मैं वो एरिया कलर हो जाए, तो मैं इस पे राइट क्लिक करूंगा और चला जाऊंगा व्यू कोड पे, और व्यू कोड पे जाने के बाद मैं यहाँ सेलेक्ट कर लिया वर्कशीट और यहाँ हो गया सिलेक्शन चेंज, और मैंने यहाँ डाल दिया सिंपल सा कोड की active cell dot interior dot colour colour equal to VV red। अब क्या होगा कि मेरा जो कलर करने वाली माइक्रो कोड है वो कब रन होगा, जब मैं किसी सेल पे क्लिक करूं। That called event micro programming. जहां पे आप अपने माइक्रो को खुद रन नहीं कर सकते, आपका माइक्रो आपके पर्टिकुलर एक्शन पे रन होगा। ठीक है सर,
हाँ ठीक है सर।
जी।
मैं आपको तो माइक्रो के बेसिकली दो टाइप होता है। पहला टाइप होता है पब्लिक माइक्रो, जिसकी कोडिंग आपकी फाइल में सेव होती है। दूसरा टाइप होता है आपका प्राइवेट माइक्रो। प्राइवेट माइक्रो के दो टाइप है, पर्सनल माइक्रो जो कि कोडिंग को office लाइब्रेरी में सेव करता है और हर फाइल का पार्ट बन जाता है वो। दूसरा आपका आता है इवेंट माइक्रो Programming, मतलब कि आप कोड करते हैं एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे, वो उसी ऑब्जेक्ट के लिए परफॉर्म होता है। तो जो सीट के ऊपर डबल क्लिक करके जो हम Programming करते हैं वो इवेंट माइक्रो Programming होती है। हम पब्लिक माइक्रो इस पे इंस्टॉल नहीं करते हैं। पब्लिक माइक्रो के लिए हमेशा इंसर्ट में मॉड्यूल इंसर्ट करके फिर पब्लिक माइक्रो को लिखते हैं, क्योंकि अगर हमने सीट 2 पे माइक्रो या सीट 3 पे डबल क्लिक करके अगर मैंने माइक्रो ऐड कर दिया तो प्रॉब्लम क्या होगा कि ये माइक्रो फाइल इसी के लिए इसी सीट पे ही परफॉर्म करेगा, इस सीट के लिए परफॉर्म करेगा, बाहर की चीजों को कंसीडर नहीं करेगा। समझ गए सर? तो आज की रिकॉर्डिंग को आप डाउनलोड करके सुने, जो मैंने चीजें बोली है उसको एक बड़ी सी रजिस्टर में लिख दें, और जो मैं कल लिंक भेजा था .com, उसको एक बार अच्छे तरीके से स्टडी कर ले। राजीव भूपेश तोमर जी और राजेश जी, आपको मैंने नहीं भेजा था क्योंकि आप कल नहीं थे, कल intro क्लास थी हमारी। तो आपको एक वेबसाइट का लिंक बताता हूं जो कि है excel-vba.com। ये मेरी वेबसाइट नहीं है, किसी और की वेबसाइट है, लेकिन इसमें आर्टिकल बड़े अच्छे दिए हुए हैं, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। इसमें आपका देखिए सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन 3 तक है, इसमें बहुत सारे चैप्टर्स हैं, इसमें वीबीए की बेसिक फंडामेंटल के बारे में बताया गया है, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। और राजेश जी कल से टाइम से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आपका वेट तो किया था मैंने 5 मिनट। और कल मिलते हैं सेम टाइम, और कल हम बात करेंगे रिकॉर्डिंग मैक्रो को, कि रिकॉर्डिंग मैक्रो कैसे हम बेनिफिट करते हैं और उसके कैसे हम उसका एडिट करके अपनी यूज में लाते हैं और लर्निंग पार्ट में उसका क्या बेनिफिट है। ठीक है सर,
ठीक है सर।
Okay bye.